Good afternoon everyone. तो आज हम बात करेंगे what is chit fund. Chit fund क्या होता है? चिट फंड को समझाने के लिए सबसे पहले मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देना चाहता हूँ। मान लीजिए हमारे पास दस लोग हैं। दस लोगों ने मिलकर ये डिसाइड किया है कि हम पैसा इकट्ठा करेंगे। दस लोगों ने पाँच पाँच हज़ार डाला और इकट्ठा कर लिया पचास हज़ार रुपया। अब उन दस लोगों में से किसी एक मेंबर को ज़रूरत पड़ गई है चालीस हज़ार रुपये की। तो अब क्या होता है, अब उस मेंबर को पैसे दे दिए जाते हैं, लेकिन एक शर्त होती है कि वो जो मेंबर है कितने डिस्काउंट पे वो चालीस हज़ार रुपया लेगा या फिर वो पचास हज़ार रुपया लेगा, ठीक है। तो मान लीजिए उसने कहा कि ठीक है, मैं बारह सौ के डिस्काउंट पे या फिर पाँच हज़ार के डिस्काउंट पे ये वाला पैसा उठा लूँगा। तो वो जैसे मान लीजिए उसे चालीस हज़ार रुपया चाहिए था, तो अब पाँच हज़ार के डिस्काउंट पे उसने लिया है तो उसे पैंतीस हज़ार रुपया मिलेगा। साथ में ये भी शर्त रहेगी कि अब वो हर महीने पाँच पाँच हज़ार रुपया भी कंट्रीब्यूट करेगा पूरा पचास हज़ार पे करने के लिए। तो इससे क्या होगा, जो दूसरे मेंबर्स होंगे, जो नौ मेंबर्स बचे होंगे, जो डिस्काउंट, जिस डिस्काउंट पे उसने पैसा लिया है पाँच हज़ार के डिस्काउंट पे, अब वो जो पाँच हज़ार है वो एज ए डिविडेंड के तौर पे जो प्रॉफिट होता है वो दूसरे नौ मेंबर्स में डिवाइड हो जाएगा, उन्हें मुनाफा हो जाएगा, प्रॉफिट हो जाएगा। तो इस तरह से काम करता है चिट फंड। अब चिट फंड की हम डेफिनेशन समझते हैं। Chit funds are a popular type of saving institutions in India. कुछ इनफॉर्मल सेक्टर होते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको बैंकिंग फैसिलिटी अच्छी नहीं लगती है या फिर उन्हें बैंकिंग फैसिलिटी एक्सेसिबल नहीं हो पाती है, तो वो इस तरह की स्मॉल सेविंग करते हैं। इस तरह के कुछ इंस्टीट्यूशंस होते हैं। It is one of the main markets, main parts of the unorganised money market industry. तो ये जो Chit Funds होते हैं ये अनऑर्गेनाइज्ड होते हैं, अनऑर्गेनाइज्ड मनी मार्केट होती है, गवर्नमेंट का लेना देना होता भी है, ज़्यादा नहीं भी लेना देना होता है। तो ये सारी चीज़ें हम चिट फंड में देखते हैं। The chit fund provides access to savings and borrowings for people with limited access to banking facilities. जैसे मैंने शुरू के लेक्चर में ही आपको बताया था कि जिन लोगों के पास बैंकिंग की फैसिलिटी एक्सेसिबल नहीं होती है वो बैंकिंग फैसिलिटी को एक्सेस नहीं कर पाते हैं, वो इस तरह की सेविंग्स करते हैं और बैंक से लोन लेने से ज़्यादा अच्छा है कि वो इस तरह के चिट फंड से लोन ले लेते हैं, बोरो पैसा कर लेते हैं। Chit funds in India are managed, conducted and regulated according to the Chit Funds Act of 1982. हमारे पास Chit Funds Act of 1982 है, इसके तहत जितने भी Chit Funds के जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं, कंपनीज होती हैं, उसको रेगुलेट किया जाता है। They are govern through the central legislation while the state governments are responsible for their administration. तो Chit Funds के जो एडमिनिस्ट्रेशन का जो भी कारोबार होता है वो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा देखा जाता है, और जो लेजिस्लेशन है, जो कानून बना हुआ है Chit Funds Act of 1982, वो सेंट्रल लेजिस्लेशन है। अब हम बात करते हैं different types of Chit Funds की। सबसे पहले हम बात करते हैं chit fund run by state government. तो अगर state government in chit fund को रेगुलेट कर रही है तो इसका मतलब ये सेफ है, इसमें जो मतलब पैसा डूबने के जो चांसेस होते हैं वो बहुत ही कम होते हैं, और जो बिजनेस प्रोसेस होता है इस तरह के Chit Funds में वो भी ट्रांसपेरेंट होता है और क्लीन होता है। दूसरा हमारे पास आता है प्राइवेट रजिस्टर्ड Chit Funds.
अब ये जो Chit Funds होते हैं ये रजिस्टर्ड होते हैं चिट फंड एक्ट ऑफ 1982 के तहत। इसमें बहुत सारे इन्वेस्टर्स होते हैं, वो अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं, बट ये जो है सेफ नहीं होता है। स्टेट गवर्नमेंट इसको रेगुलेट करती है और हो सकता है कि यहाँ पे लोगों का पैसा डूबने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। मैनेजमेंट जो होती है वो भी प्राइवेट सेक्टर, प्राइवेट कंपनीज के हाथ में होती हैं, तो कुछ ट्रस्ट एक बिल्ट नहीं हो पाता है इस तरह के फंड्स में जो प्राइवेट रजिस्टर्ड Chit Funds होते हैं। उसके बाद आता है अनरजिस्टर्ड Chit Funds. ये तो टोटली ही अनसेफ होते हैं, बिल्कुल भी सेफ नहीं होते हैं। यहाँ पे जो ईमानदारी होती है, ऑनेस्टी होती है, उसके हिसाब से ही सारा का सारा एडमिनिस्ट्रेशन टिका होता है। अगर कोई भी बेईमान हुआ बीच में तो आपका सारा का सारा पैसा डूब जाएगा। तो ये लीगल नहीं है और काफ़ी रिस्की होता है अनरजिस्टर्ड Chit Funds. उसके बाद देखिए बहुत सारी फ्रॉडुलेंट कंपनीज होती हैं, फाइनेंशियल इलिटरेसी होती है लोगों के बीच में, उन्हें पता नहीं होता है कि वो बैंक से भी पैसा एक्सेस कर सकते हैं, लोन ले सकते हैं। उसके बाद कई सारे Chit Funds ऑर्गेनाइजेशंस में, कंपनीज में एडमिनिस्ट्रेटिव लूप होल्स भी होते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम Chit Funds में देखने को मिलती हैं। अब प्रश्न ये होता है कि Chit Funds इतना क्यों मतलब भारत में हमें देखने को मिलता है, इसके पीछे कई सारे कारण हो सकते हैं। सबसे पहले तो ये है कि लोगों को बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्टी होती है बैंक में लोन्स लेने के लिए, क्योंकि उसमें बहुत सारा डॉक्यूमेंट वर्क करना पड़ता है। तो इसलिए लोग जो है इस तरह से काफ़ी अट्रैक्ट हो जाते हैं इन तरह के Chit Funds में। दूसरी बात यह है कि जो सेविंग अकाउंट्स होते हैं, सेविंग बैंक्स अकाउंट होते हैं, उसमें जो इंटरेस्ट रेट है बहुत ही कम मिलता है। बैंक्स जो है बहुत ही कम इंटरेस्ट रेट प्रोवाइड करवाता है, तो लोग इसलिए भी नहीं जाते हैं बैंक्स में और इस तरह के Chit Funds में आते हैं। अभी हम बात करते हैं कि Chit Funds को कैसे रेगुलेट किया जाता है। एक एक्ट की तो हमने बात कर ही ली है, Chit Funds Act of 1962, Reserve Bank of India Act 1934 and Security and Exchange Board of India Act 1992। तो इन सभी एक्ट के तहत Chit Funds की जो भी कंपनीज होती हैं, प्राइवेट सेक्टर होते हैं, प्राइवेट कंपनीज होती हैं, उनको रेगुलेट किया जाता है। रजिस्टर्ड भी होती हैं और अनरजिस्टर्ड भी होती हैं। तो आज हमने बात की Chit Funds के बारे में, और ये चिट फंड आप देख सकते हैं, फ्रेंड्स में भी देख सकते हैं, फैमिली में भी देख सकते हैं। वो पैसा इकट्ठा करेंगे, फिर जिसको ज़रूरत होती है उसको दे देंगे, फिर उससे वो इंटरेस्ट ले लेंगे। तो ये सब हम चिट फंड में देखने को मिलता है। चिट फंड बहुत टाइप के होते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you.